Prithviraj Movie, Akshay Kumar की जो आने वाली मूवी है उसका नाम बदलकर Samrat Prithviraj कर दिया गया है। ये जब मूवी का टीजर आया था तभी से ये डिमांड चल रही थी करनी सेना के द्वारा कि जो मूवी का टाइटल है वो राज Prithviraj से हटाकर Samrat Prithviraj कर दिया जाए। अब यहां पर एक अलग से भी एक इशू चल रहा है कि prithviraj chauhan जो है वो क्या राजपूत हैं या फिर गुर्जर हैं, एक अलग से इस कम्युनिटी, इन दोनों कम्युनिटीज के बीच में विवाद चल रहा है। गुर्जर कम्युनिटी ने कुछ प्रूफ प्रोवाइड करवाए हैं, उन्होंने कहा है कि हमारे पास प्रूफ है, साक्ष्य हैं जिससे ये पता चलता है कि prithviraj chauhan जो गुर्जर है, उधर जो राजपूत कम्युनिटी है उनका कहना है कि prithviraj chauhan जो है वो एक राजपूत है। तो इन दोनों कम्युनिटी के बीच में एक अलग से भी आर्ग्यूमेंट चल रहा है। गुर्जर कम्युनिटी ने पृथ्वीराज विजय एक बुक है जिसमें कुछ जगह पे हमें पता चलता है कि prithviraj chauhan के जो एक किला है जहां पर गुर्जर दुर्ग उसको लिखा दिखाया गया है, जहां पर मोहम्मद गजनी का आना जिसमें दिखाया गया है, असुर लिखा गया था वहां पर, और मोहम्मद गजनी की जैसे पराजित इसके अंदर दिखाई गई है। तो जहां पर यह पता चलता है कि prithviraj chauhan जो है गुर्जर है, उधर करनी सेना या फिर कहीं की राजपूत कम्युनिटी के द्वारा भी ये सब चीजें साक्ष्य प्रोवाइड किए गए हैं कि जो prithviraj chauhan है वो एक राजपूत है। क्या एक ये अलग इशू चल रहा है। अब यहां पर जो राजपूत कम्युनिटी है, जो करनी सेना है, उन्होंने बैठकर प्रोड्यूसर से या फिर मेकर्स हैं उनसे बात की है, तब जाके इस मूवी का नाम जो है वो Prithviraj से बदलकर Samrat Prithviraj Chauhan किया गया। काफी सारे इशू हैं इस मूवी को लेकर। आ, मुझे इससे कोई फर्क भी नहीं पड़ना चाहिए कि मुझे तो नहीं पड़ता कि वो गुर्जर थे या राजपूत थे। prithviraj chauhan यार, उनका आप अगर किस्से सुनते हैं ना तो गूजबम्प आ जाते हैं, मतलब सच में बाल तो मेरे वैसे खड़े हो रहे हैं यहाँ पर। इतने इतने मतलब चतुर दिमाग और इत, इनको शब्द भेदी बाण चलाने आते हैं आते थे। तो अगर आप उनकी कहानियां सुनते हैं, उनके बारे में जानते हैं, तो हमारे अब तक इस भारत में आ, सिर्फ तीन लोगों को शब्द भेदी बाण चलाने आए हैं। एक त्रेता युग के अंदर मैं बात करूं तो महाराजा दशरथ जी को शब्द भेदी बाण चलाने आते थे। उन्होंने जब मतलब कि आंख बंद करके सिर्फ आवाज सुनकर उसी दिशा में बाण चला देना। और श्रवण कुमार जो थे अपने माता पिता के लिए जो नदी से पानी भर रहे थे तो वहां पर उनको तीर लग जाता है क्योंकि महाराजा दशरथ ने उस वक्त शब्द भेदी बाण सुनकर उनको बाण चला दिया था। एक भील जिसमें उसने शब्द भेदी बाण चलाकर कृष्ण भगवान के पैर के मतलब कि पैरों में तीर लगा था जिससे काफी ज्यादा रक्त बहा था, और द्वापर द्वापर युग में था। फिर कलयुग के अंदर Samrat Prithviraj Chauhan को इनको शब्द भेदी बाण चलाने चलाने आते हैं। तो अगर आप देखते हैं तो इसमें जैसे कहानी जिसमें कहा जा रहा है कि prithviraj raso को लेकर इसमें कहानी रखी गई है, prithviraj chauhan और जो कन्नौज के महाराजा थे जिनका नाम जयचंद था, शायद जयचंद ही था, और उनकी बेटी संयुक्ता। तो prithviraj chauhan और संयुक्ता के बीच की प्रेम कहानी इसके अंदर हमें देखने को मिल रही है। फिर मोहम्मद गौरी का इसमें आक्रमण होता है और उसको जयचंद ही आक्रमण मतलब कि आमंत्रित करता है। ये तो सारी चीजें इसके अंदर हमें शायद देखने को ये चीजें मिले और उम्मीद करता हूं कि इतिहास के अंदर कोई भी छेड़छाड़ नहीं की गई होगी। खैर उस विषय पे नहीं जाते हैं। तो मुझे, मैं एक बात कर रहा हूं कि जैसे इसमें गुर्जर या फिर राजपूत की बात हो रही है तो मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मेरे लिए तो एक इतने महान हिंदू सम्राट वो रहे हैं, आ, उनसे तो हमें बहुत कुछ सीखने को मिलता है। वो एक प्रेरणा का स्रोत है, लोगों के मन में एक तरीके से उम्मीद वो भरते हैं। तो वो मुझे तो उनके ऊपर गर्व है, वो भले ही कोई भी कम्युनिटी के हो, मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर इसके ऊपर आपकी क्या राय है जो टाइटल बदला गया है, आ, ये गुर्जर और ये राजपूत, इसके ऊपर अपनी राय मत रखना। आ, मुझे ये जातिवादी करना मुझे नहीं पसंद कि आप जातिवाद भी करें। एक हिंदू सम्राट थे, वो मेरे लिए बहुत बड़ी चीज है। आ, उनको देखकर जैसे एक वो भावना मैं आप लोगों के साथ कैसे शेयर करूं वो समझ नहीं आ रहा। वो आ, उनकी जो कहानियां जैसे रोंगटे खड़े कर देते हैं। आ, एक जो कविता है चंद्रवरदई जो उनके राजकवि हैं उनके द्वारा लिखी गई थी, बहुत ज्यादा एक फेमस कविता है जो आपने सुनी भी होगी, मत चूको चौहान। तो मतलब कि वो वाली जो कविता वो मुझे बहुत ज्यादा पसंद है। आ, मतलब कि इतना बढ़िया आप उनके किस्से सुनेंगे, आपको गूज़बम्प आएंगे। मुझे तो लगता है कि यार आप उसी वे से उनको देखें। खैर आने वाले टाइम में पता चलता है कि मूवी के अंदर उनको क्या दिखाया गया या फिर जो कम्युनिटीज हैं उनके बीच में क्या होता है, क्या होने, तो सब शांति से ही रहे, सब बढ़िया रहे, मैं तो यही उम्मीद करता हूँ। क्या अपना अपनी राय जरूर रख देना कि आपको क्या लगता है कि ये जो टाइटल है वो अच्छा है या बुरा है। आ, मेरे लिए तो बहुत अच्छा है Samrat Prithviraj. डेफिनेटली हमारे वीर सपूतों को सम्मान मिलना चाहिए और मिलना क्या चाहिए, ये हर एक की जिम्मेदारी बनती है कि वो दें उनको, और, और जो ना दें उनसे बात होनी चाहिए जैसे बात हुई है। और यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने एक नेगेटिव वे में भी कहा है कि गुंडे हैं। भाई गुंडे नहीं होते हैं, मतलब कि करनी सेना कोई गुंडा नहीं है। आ, उनको मतलब हमारे वीर सपूत हैं, हिंदू सम्राट थे, तो जिस तरीके से हमें एक इज्जत उनकी करनी चाहिए तो वो नहीं होती तो बुरा लगता है बहुत ज़्यादा, और हमें करवानी भी चाहिए। मतलब कि जिनको अगर समझ नहीं है तो उनसे बात करके अगर वो नाम चेंज होता है तो मुझे उसमें कोई बुराई नहीं लगी। मुझे काफ़ी अच्छा लगा Samrat Prithviraj Chauhan जो मूवी का नाम किया गया है। खैर अपनी राय जरूर रख देना। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।